Let's suppose आपने एक वेबसाइट बनाई, न्यू वेबसाइट बनाई है, बहुत अच्छे आपने आर्टिकल लिखने चालू कर दिए हैं, लेकिन ये वेबसाइट Google तक कैसे पहुंचेगा, यानी कि Google को कैसे पता चलेगा कि ऐसी कोई वेबसाइट एग्जिस्ट भी करती है। डेली आपके जैसे लाखों लोग अपनी वेबसाइट बनाते हैं और Google के ऊपर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत है। इसीलिए Google ने Google search console बनाया, जहां से आप Google को इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं, बता सकते हैं that hey Google, I made this website and you can crawl this. अब आप इसे इंडेक्स करो, आप इसे सर्च इंजन में दिखाओ। This is why Google search console is very helpful. अगर आपको अपनी वेबसाइट इंस्टेंट इंडेक्स करानी है तो आप Google search console में करा सकते हैं, यानी कि आप एक क्लिक करेंगे, हो सकता है कि वो एक घंटे में हो जाए, हो सकता है वो विद इन अ मिनट हो जाए। So this is how Google search console work. बहुत सारी चीज़ें Google search console से आप मॉनिटर कर सकते हैं। आज का वीडियो इसी बारे में है कि कैसे आप Google search console में अपनी वेबसाइट को ऐड करेंगे और कैसे उसको बहुत जल्दी इंडेक्स कराएंगे। ऑलराइट, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं web insights, जहां पे हम बात कर रहे हैं SEO tutorial के बारे में। SEO की ये कंप्लीट सीरीज है और ये आप पार्ट 4 देख रहे हैं। बेसिकली पार्ट 1, 2 और 3 ऑलरेडी अवेलेबल है। अगर आप कोई भी वीडियो स्किप करेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि क्या किया जा रहा है। पार्ट 2 में हमने इस वेबसाइट को डिज़ाइन किया था, जहां पे हमने देखा था कि किस तरह से इस वेबसाइट को कस्टमाइज करेंगे। पार्ट 3 में हमने SEO plugin का बेस्ट सेटिंग देखा था कि कैसे आपको SEO plugin install करना है, क्या यूज़ है। और पार्ट 4 में हम बात कर रहे हैं Google search console में, जहां पे हम Google को इंस्ट्रक्शन देंगे कि Google मेरी वेबसाइट को तुम अब इंडेक्स करो। ऑलराइट, कितनी भी अच्छी आप वेबसाइट बना लें, अगर वो Google में नहीं जाएगा, Google search में नहीं आएगा, तो फिर कोई मतलब नहीं है। तो Google search console में ऐड करना और Google search console के क्या-क्या फ़ायदे हैं, बहुत सारी चीज़ें आज हम यही देखेंगे। ऑलराइट, आपको Google पे लिखना है Search Console, या फिर आप लिख सकते हैं Google search console. सिंपली आपको पहले यूआरएल पे क्लिक करना है, देन आप स्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे और जैसे आप स्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे अपने Search Console में। देखिए यहाँ पे मेरी वेबसाइट ऑलरेडी एडेड है और Google search console से आप बहुत सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं, जैसे कि कौन सा कीवर्ड मेरा कौन से नंबर पे रैंक हो रहा है और कौन सा पेज मेरा, अ, किस पोजीशन पे है, किस कंट्री से हमारा ट्रैफिक आ रहा है, किस डिवाइस से हमारी वेबसाइट एक्सेस की जा रही है, सर्च अपीयरेंस इसका कैसा है, बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ से ट्रैक कर सकते हैं। अगर कोई मैनुअल पेनाल्टी आ रहा है तो वो भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। कोई SEO एरर आ रहा है, कोई सिक्योरिटी एरर आ रहा है, ये सारी चीज़ें आप Google search console में एक स्क्रीन पे देख सकते हैं। और Google search console कैसे काम करता है, इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, अराउंड 25-30 मिनट का वीडियो है। अगर ये सारी चीज़ें मैं फिर से एक्सप्लेन करूं तो अराउंड 25-30 मिनट 50 मिनट के भी वीडियोस ये हो सकते हैं, क्योंकि Google search console आए दिन अपनी चीज़ों को, अपने फीचर्स को अपडेट कर रहा है। एक अपडेटेड कंटेंट आपको मिलेगा।
SEO series में हम लाइन से सारी चीज़ें हम देखते जाएंगे, इन सारे मेन्यूज़ को देखते जाएंगे, बट फिर भी आप आई बटन में वीडियो चेक कर लें, वीडियो के लास्ट में भी आपको लिंक मिल जाएगा जहां से आप जाके देख सकते हैं कि search console का यूज क्या है। बहुत सारी चीज़ें हैं, कौन सी वेबसाइट आपकी स्लो ओपन हो रही है, कौन सा फास्ट ओपन हो रहा है, किस में इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, किस में फॉन्ट साइज छोटा है। देखो यार, Google के हिसाब से अगर हम नहीं चलेंगे तो हम ऐसा नहीं है कि सर्च इंजन में रैंक हो जाएंगे। यहाँ पे एरर है, अगर आप उसको फिक्स करेंगे तो आपके SEO में डेफिनेटली फ़र्क मिलेगा। ऑलराइट, अब हम ये देख लेते हैं कि आपको अपनी वेबसाइट ऐड कैसे करनी है। जैसे आप Google search console के लिए साइन अप करेंगे, आपको सेंटर में ऐड प्रॉपर्टी का बटन मिलेगा। मेरे केस में देखिए, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे ऐड प्रॉपर्टी का बटन आ रहा है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये स्क्रीन आएगा। आपको अपनी वेबसाइट का URL as it is यहाँ से कॉपी करना है और इस URL prefix में पेस्ट कर देना है। सामने देखिए एक फॉरवर्ड स्लैश आ रहा है, इसे आपको रिमूव कर देना है। Then आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपनी ओनरशिप वेरीफाई करनी है। बहुत आसान तरीका मैं बताता हूँ। सिंपली आपको HTML tag वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको डबल क्लिक करके ये टैग कॉपी कर लेना है। ये कॉपी करने के बाद आपको आ जाना है अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड में, आपको आ जाना है थीम एडिटर में। बेसिकली थीम एडिटर में आने के बाद आप यहाँ पे I understand पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको क्लिक करना है theme header dot P H P पे। यहाँ देखिए साइड बार में आपको मिलेगा। मेक श्योर कि यहाँ पे आपका करंट थीम सेलेक्टेड रहे। उसके बाद आपको थीम हेडर पे आपको यहाँ पे header dot P H P पे क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पे सर्च करना है हेड टैग। मैं यहाँ पे अगर आपको जूम करके दिखाऊं तो देखिए यहाँ पे हेड टैग है, हेड ओपन हुआ है, हेड क्लोज हुआ है। हेड ओपन के बाद आपको एक एंटर प्रेस करना है और यहाँ पे अपनी URL को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और अपडेट फाइल पे क्लिक करना है। जैसे अपडेट करेंगे देखिए एडिटेड फाइल सक्सेसफुली का एक मैसेज आ गया। अगर आप कोई भी कैश प्लगइन यूज कर रहे हैं जैसे डब्ल्यू पी रॉकेट या फिर कोई भी ऑप्टिमाइजेशन प्लगइन, तो मेक श्योर आप एक बार कैश क्लियर कर लें। मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ जिससे एक अपडेटेड कंटेंट मिले। उसके बाद आपको इस स्क्रीन पे आना है, then आपको क्लिक करना है वेरीफाई पे। जैसे आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे ये कुछ सेकंड लेगा and yes, ownership verified. Go to property पे आपको क्लिक करना है। देखिए हम आ गए टेकी ड्राइवर डॉट कॉम के प्रॉपर्टी में। अभी देखिए यहाँ पे कोई भी डेटा नहीं दिख रहा है क्योंकि जस्ट आपने अपनी वेबसाइट को Google search console में ऐड किया है। अब थोड़ा सा टाइम लगेगा और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमें अपनी वेबसाइट का साइट मैप यहाँ पे ऐड करना होता है। तो हम अगले वीडियो में देखेंगे कि कैसे साइट मैप जनरेट होगा और किस तरह से हम यहाँ पे ऐड करेंगे ताकि Google को पता चल जाए कौन-कौन सा पेज किस मैनर में हमें सर्च इंजन में इंडेक्स करना है। Alright, this is how you can add your URL to Google search. This is the simplest way which I explained you. I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो make sure hit that like button. Channel पे नए हों, जल्दी में ही एक्सप्लोर किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसे ही अमेजिंग वीडियो इस चैनल पे आते रहते हैं। मिलते हैं किसी और अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए happy blogging and happy ranking.